मॉर्निंग स्टूडेंट्स मेरा नाम है वैभव। आज हम पढ़ेंगे कक्षा 11 का चैप्टर तत्वों का वर्गीकरण एवं गुणधर्मों में आवर्तिता का पार्ट नाइन। अभी तक हम आठ भाग देख चुके हैं, आज हम नौवे भाग पर दृष्टि डालेंगे और उसे अच्छे से समझेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। हाँ तो आज हम पढ़ेंगे एस ब्लॉक के तत्व, उसके बाद पी ब्लॉक के तत्व, फिर डी ब्लॉक के तत्व और अंत में एफ़ ब्लॉक के तत्व। तो लगभग पूरी आवर्ती सारणी जो पीरियोडिक टेबल है, हम उस पर चर्चा करेंगे। ठीक है? तो चलिए शुरू करते हैं। हम्म एस ब्लॉक के तत्व ये आपकी पुस्तक में 3.6.1 में दिया हुआ है, अवश्य इस पे दृष्टि डाल दीजिएगा। ठीक है? तो एस ब्लॉक जो वर्ग वन और वर्ग दो है ना, जो पहले दो वर्ग हैं आवर्ती सारणी के, उनके जो एलिमेंट्स होते हैं, उनके जो तत्व हैं वह एस ब्लॉक में आते हैं। ठीक है? वर्ग वन के तत्वों तथा वर्ग दो के तत्वों के बहत्तम कोश के सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास NS1 तथा NS2 हैं। इन दोनों वर्गों के तत्व आवर्त सारणी के एस ब्लॉक से संबंधित हैं। ये सभी क्रियाशील धातुएँ हैं। ठीक है, वर्ग वन के जो तत्व हैं जिन्हें हम क्षारीय धातु बोलते हैं, और जो वर्ग दो के तत्व हैं जिन्हें हम क्षारीय मृदा धातु बोलते हैं, उन सभी के जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है उसके अंत में NS1 और NS2 आता है। वर्ग वन के में NS1 और वर्ग दो के में NS2। ठीक है, इसलिए इन्हें एस ब्लॉक में रखा गया है। ठीक है, और ये सभी क्या है, क्रियाशील धातुएँ हैं। इनके आयनन एंथैल्पी का मान कम होते हैं। ये तत्व सरलतापूर्वक बहत्तम इलेक्ट्रॉन त्यागने के पश्चात plus one plus one ion या प्लस दो आयन बना लेते हैं। वर्ग दो में नीचे की ओर जाने पर इन धातुओं के धात्विक लक्षण तथा अभिक्रियाशीलता में वृद्धि होती है। ठीक है, इनकी जो आयनन एंथैल्पी है, आयनन एंथैल्पी मतलब जो ऊर्जा हम जब इलेक्ट्रॉन किसी एटम को देते हैं, ठीक है, किसी परमाणु को देते हैं, जब वो अपने इलेक्ट्रॉन को छोड़ता है, ठीक है, उसे हम आयनाइजेशन एनर्जी या फिर आयनन एंथैल्पी बोलते हैं। तो ये क्या होती है, इनकी कम होती है। क्यों? क्योंकि हमें सिर्फ हमें कम ऊर्जा देनी पड़ती है इनसे इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए। ठीक है, तो जो पहले वर्ग के तत्व हैं वह प्लस वन आयन दर्शाते हैं। ठीक है, मतलब एक इलेक्ट्रॉन ये आसानी से छोड़ सकते हैं। और जो दूसरे वर्ग के हैं वह प्लस दो आयन होते हैं। ठीक है, मतलब वो प्लस दो की ऑक्सीडेशन स्टेट दिखाते हैं, मतलब ये दो इलेक्ट्रॉन आसानी से छोड़ सकते हैं। ठीक है, और जब हम वर्ग में नीचे जाते हैं तो नीचे की ओर जाने पर इन धातुओं का जो धात्विक लक्षण है, धात्विक लक्षण क्या है कि हम जब इलेक्ट्रॉन को छोड़ते हैं तब धात्विक लक्षण बढ़ता है। ठीक है, तो जब ये वर्ग में हम नीचे आते हैं तो इनका धात्विक लक्षण बढ़ता है। ठीक है, और इनकी अभिक्रियाशीलता में वृद्धि होती है। ठीक है, चलो, अधिक अभिक्रियाशील होने के कारण वे प्रकृति में शुद्ध रूप में नहीं पाई जाती। ठीक है, अब इतनी ज्यादा अभिक्रियाशीलता बताते हैं, केमिकल रिएक्टिविटी बताते हैं कि कि शुद्ध रूप में, ठीक है, ये ये मिलना लगभग लगभग इम्पॉसिबल है है ना? लगभग नामुमकिन है, किसी ना किसी कंपाउंड के रूप में ही ये होते हैं। लिथियम और बेरिलियम को छोड़कर एस ब्लॉक के तत्व के यौगिक मुख्य रूप से आयनिक होते हैं, ठीक है? लिथियम और बेरिलियम जो है, लिथियम और बेरिलियम, इनको छोड़कर एस ब्लॉक के तत्वों के यौगिक मुख्य रूप से आयनिक होते हैं, ठीक है? ये है पहले वर्ग के कुछ तत्व हैं, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रांसियम, ठीक है? इन सभी के अंत में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में देखो, two S one, three S one, four S one, five S one, है ना? और इसमें सिक्स एस वन और फ्रांसियम में सेवन एस वन, ठीक है? तो इन सभी में क्या है? एस वन आ रहा है है ना? एन एस वन का मतलब क्या है? एन क्या है यहाँ पे? ये बता रहा है कि कौन से आ, कौन से आवर्त या कौन से पीरियड की बात हो रही है, ठीक है? तो यहाँ एन क्या बता रहा है? पीरियड या फिर आवर्त बता रहा है, ठीक है? तो एन एस वन मतलब अगर चौथा पीरियड है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? फोर एस वन हो जाएगा। तो फोर एस वन किसका है? यहाँ पे पोटेशियम का है, ठीक है? तो आपको समझ आ गया, तो हम आगे चलते हैं। अब हम देखेंगे पी ब्लॉक के तत्व, ठीक है? अभी जितना भी हम पढ़ रहे हैं कि परमाणु परमाणु त्रिज्या वगैरह, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वगैरह, है ना, आयनाइजेशन इंथैल्पी वगैरह, ये सभी हम आगे देखेंगे कि ये होता क्या क्या है, ठीक है? पी ब्लॉक के तत्व, आवर्त सारणी के पी ब्लॉक में वर्ग तेरह से लेकर अठारह तक के तत्व सम्मिलित हैं, ठीक है? अब पी ब्लॉक में जो वर्ग तेरह से लेकर अठारह तक जो तत्व हैं वह पी ब्लॉक में आते हैं और इन्हें हम रिप्रेजेंटेटिव या मेन ग्रुप एलिमेंट्स भी बोलते हैं, ठीक है? एस ब्लॉक के तत्व को देखो, पी ब्लॉक के तत्व और एस ब्लॉक के तत्वों को संयुक्त रूप से हम क्या बोलते हैं? रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स या मुख्य वर्ग बोलते हैं, ठीक है? किसे? एस ब्लॉक एक, वर्ग एक, वर्ग दो और पी ब्लॉक वर्ग तेरह से लेकर अठारह, इन्हें हम क्या बोलते हैं? मुख्य वर्ग बोलते हैं या फिर संयुक्त रूप से निरूपित तत्व या फिर रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स बोलते हैं। प्रत्येक आवर्त में इनका बहत्तम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास NS2 NP1 से NS2 NP6 तक परिवर्तित होता है, ठीक है? प्रत्येक आवर्त में या पीरियड में जो इनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वह NS2 NP1 से NS2 NP6 तक जाता है, ठीक है? जैसे आपको पता है पी ऑर्बिटल है, इसमें कितने छह छह इलेक्ट्रॉन हम फिल कर सकते हैं या भरे जा सकते हैं, और एस में, एस ऑर्बिटल में कितने दो इलेक्ट्रॉन भरे जा सकते हैं, ठीक है? तो ये N S two N P one से N S two N P six तक जाते हैं। N S two N P six है इनर्ट गैसेस या फिर उत्कृष्ट गैसेस का, ठीक है? प्रत्येक आवर्त N S two N P six उत्कृष्ट या फिर इनर्ट गैस के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के साथ समाप्त होता है, ठीक है? ये N S two N P one से शुरू होते हैं, या N S two N P one मतलब यहाँ एन किसे दर्शा रहा है? एन दर्शा रहा है आवर्त की संख्या को, है ना? मतलब एन अगर चार है, मतलब आवर्त चौथा है, तो होगा four S two four P one, ठीक है? और ये four S two four P six, तो ये जाएंगे चौथे आवर्त के जो पी ब्लॉक के तत्व होंगे वो जाएंगे four S two four P one से four S two four P six तक, ठीक है? ये क्या है इनकी बहत्तर बाहरतम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, जो बाहर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, है ना, बाहर की, तो अंत में पी में भरे जाते हैं इनमें जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसलिए हम इन्हें पी ब्लॉक के तत्व बोलते हैं, ठीक है?
और ये उत्कृष्ट गैस के जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वह N S two N P six से समाप्त होता है। उत्कृष्ट गैसों में संयोजी कोश में सभी कक्षक इलेक्ट्रॉनों से पूरे भरे होते हैं, ठीक है। N S two N P six P में छह जा सकते थे, एस में दो जा सकते थे, तो क्या है, पूरे भरे हुए हैं, इसलिए उत्कृष्ट गैस में जो कक्षक होते हैं वह इलेक्ट्रॉनों से पूरे भरे होते हैं। इलेक्ट्रॉनों को हटाकर या जोड़कर इस स्थायी व्यवस्था को बदलना बहुत कठिन होता है, इसलिए उत्कृष्ट गैस की रासायनिक अभिक्रियाशीलता बहुत कम होती है, क्योंकि इनके कक्षक जो होते हैं वो पूरे भरे होते हैं, इसलिए बहुत ज्यादा ऊर्जा लगेगी इनमें से इलेक्ट्रॉन को हटाने में या फिर देने में, ठीक है। इसलिए ये जो होते हैं, इसलिए इन्हें उत्कृष्ट गैस मतलब इनर्ट गैस बोलते हैं, क्योंकि ये ज्यादा अभिक्रियाशील नहीं होते। ठीक है। हम्म। उत्कृष्ट गैसों के परिवार से पहले धातुओं के रासायनिक रूप से दो महत्वपूर्ण वर्ग हैं, ठीक है। अठारहवां जो वर्ग होता है वो उत्कृष्ट गैस का इनर्ट गैसेस का होता है, और जो सत्रह होता है, सत्रहवां वर्ग हो उसे हम हेलोजन बोलते हैं, और जो सोलहवां वर्ग है उसे हम चैल्कोजन बोलते हैं, ठीक है। इतना समझ आ गया। अठारहवां क्या, उत्कृष्ट गैसों का वर्ग, सत्रहवां हेलोजन और सोलहवां चैल्कोजन, ठीक है। हेलोजन में तत्व आते हैं फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, और ऐसे ही जो चैल्कोजन है ग्रुप सोलह है उसमें आते हैं ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम, टेल्यूरियम, ऐसे, ठीक है, पोलोनियम। इन दो वर्गों के तत्वों की उच्च ऋणात्मक इलेक्ट्रॉन लब्ध एंथैल्पी, जो निगेटिव इलेक्ट्रॉन एंथैल्पी है, ये तत्व आसानी से इनकी उच्च होती है, ठीक है। जो निगेटिव इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी है ये क्या है, ज्यादा होती है, ठीक है। मतलब इन्हें इलेक्ट्रॉन लेना पसंद है, क्योंकि अगर आप इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखो, तो जैसे अगर हम हेलोजन लें, ठीक है, तो अंत में इनमें आएगा N S two N P five, ठीक है, N S two N P five, क्योंकि इनमें सिर्फ एक कमी है, उत्कृष्ट गैस का N S two N P six है और हेलोजन का है N S two N P five, मतलब एक और अगर इन्हें इलेक्ट्रॉन मिलेगा तो ये क्या हो जाएंगे, पूरी तरीके से स्थायी हो जाएंगे। इसलिए इनकी जो निगेटिव इलेक्ट्रॉनिक इंथैल्पी या फिर ऋणात्मक इलेक्ट्रॉन लब्ध इंथैल्पी है वह उच्च होती है। आवर्त में बाई से दाई ओर बढ़ने पर तत्वों के अधात्विक लक्षणों में वृद्धि होती है। जब हम आवर्त में जो आवर्त सारणी है उसमें बाई से लेफ्ट से राइट तरफ जाएंगे, है ना, बाई से दाई तरफ जाएंगे, तो इनके जो अधात्विक लक्षण है उनमें वृद्धि होती है, ठीक है। धात्विक लक्षण क्या होते हैं, जब हम इलेक्ट्रॉन दें, और अधात्विक जब हम ले, है ना। तो सोलहवें सत्रहवें में क्या है, ये ले रहे हैं, है ना, तभी तो इनकी जो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी है, है ना, ऋणात्मक इलेक्ट्रॉन लब्ध एंथैल्पी है, वह क्या है, ज्यादा है। तथा किसी वर्ग से में ऊपर से नीचे की तरफ जाने पर धात्विक लक्षण में वृद्धि होती है, ठीक है। चलो अब हम देखेंगे डी ब्लॉक के तत्व। अभी तक हमने देखे एस ब्लॉक के तत्व और पी ब्लॉक के तत्व, अब हमें डी ब्लॉक के तत्व और एफ ब्लॉक के तत्व बोल देखने हैं। डी ब्लॉक के तत्व जिन्हें हम संक्रमण तत्व के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो वर्ग तीन से लेके बारह की जो वर्ग है ना, जो वर्ग तीन से लेके बारह जो वर्ग में जो तत्व होते हैं उन्हें हम डी ब्लॉक के तत्व बोलते हैं। पहला वर्ग, दूसरा वर्ग क्या हो गया, एस वर्ग, मतलब एस ब्लॉक हो गया, ठीक है। और तेरह से अठारह क्या हो गया, पी ब्लॉक हो गया। इनके बीच में जो तीन से बारह तक है ये क्या होंगे, डी ब्लॉक या फिर संक्रमण तत्व होंगे।
ठीक है, इस ब्लॉक के तत्वों की पहचान इनके आंतरिक डी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉनों के भरे जाने की आधार पर की जाती है। यही कारण है कि ये तत्व डी ब्लॉक के तत्व कहलाते हैं, क्योंकि इनके आंतरिक डी ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं, इसलिए इन्हें हम डी ब्लॉक के तत्व कहते हैं। इन तत्वों का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N minus one D one two ten N S two है। ये सभी तत्व धातु हैं, ठीक है। इनका जो सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, जो अंत का क्या होता है, N minus one D one से ten N S two D, ठीक है। इनका जो सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वह क्या होता है, N minus one D one two ten और एन एस टू, ठीक है। एन यहाँ किसे आवर्त को दर्शा रहा है, तो अगर चौथा आवर्त है, ठीक है, तो ये होगा फोर माइनस वन थ्री, तो थ्री डी एक से लेके दस और थ्री फोर एस टू, ठीक है। एक से लेके दस मतलब डी ऑर्बिटल में एक से लेके दस तक इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, और ऐसे ही एस एस जो आवर्त एस जो कक्षक है इसमें दो इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं। ये सभी तत्व क्या होते हैं, धातुएँ होती हैं। और इन तत्व तत्वों के जो आयन होते हैं वह प्राय रंगीन होते हैं तथा परिवर्ती संयोजकता एवं अनुचुंबक चुंबकीयता प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, और उत्प्रेरक के रूप में भी प्रयुक्त होते हैं, ठीक है। इन पे जो हम पढ़ेंगे तो और अच्छे से इन्हें देखेंगे, ठीक है। चलो, जेड एन सी डी तथा एच जी के सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N minus one D ten N S two होते हुए भी ये धातुएँ संक्रमण तत्वों के बहुत से लक्षणों को प्रदर्शित नहीं करती, ठीक है। और जो डी ब्लॉक होता है ये एस ब्लॉक और पी ब्लॉक के बीच में होता है, ठीक है। और तेरहवें तथा जो चौदहवें वर्ग हैं इन इनमें जो जो कम अभिक्रियाशील होते हैं, ठीक है, और जो पहले और दूसरे वर्ग हैं ये ज्यादा अभिक्रियाशील होते हैं, तो ये इनके बीच में एक सेतु की तरह होता है। इसी कारण डी ब्लॉक के तत्व को संक्रमण तत्व भी कहते हैं, ठीक है। इतना समझ आ गया। चलो तो हम देखते हैं एफ ब्लॉक के तत्व जो आपकी पुस्तक में 3.6.4 में दिए हुए हैं। मुख्यतः आवर्त सारणी में जो नीचे, ठीक है, मतलब ये ऊपर थे एस हो गया, डी हो गया, फिर पी हो गया, ठीक है, उसके नीचे दो सारणी होती हैं जिन्हें हम एफ ब्लॉक बोलते हैं, ठीक है। दो सारणी है, पहली है जिन्हें हम लेंथनॉइड लेंथनम के नाम से जानते हैं और दूसरे को एक्टिनम के नाम से जानते हैं, मतलब पहले को लेंथनॉइड के नाम से जानते हैं और दूसरे को एक्टिनॉइड्स के नाम से जानते हैं, ठीक है। लेंथनॉइड्स होते हैं सीरियम से ल्यूटेटियम तक, ठीक है, किसमें, सीरियम सी जिसका है परमाणु संख्या है 58, और ऐसे ल्यूटेटियम जिसकी परमाणु संख्या है बहत्तर, और जो एक्टिनॉइड होता है वह थोरियम से लोरेंशियम तक होते हैं। इन श्रेणियों के तत्वों की पहचान इनके सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N minus two F one two fourteen N minus one D zero one N S two द्वारा की जाती है। इनकी बहत्तम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होती है, N minus two F one two forty N minus one D zero one N S two, ठीक है। मतलब अगर आवर्त मान लीजिए पांचवा है तो होगा थ्री एफ वन से लेके फोर्टीन, है ना, मतलब एफ ऑर्बिटल में एक से लेके चौदह तक इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, और ये होगा फोर डी जीरो से वन, ठीक है, और थ्री एस टू, ठीक है। इन तत्वों में अंतिम इलेक्ट्रॉन एफ उपकोष्ठ में भरते हैं, ठीक है। इनमें जो अंतिम इलेक्ट्रॉन है वह एफ उपकोष्ठ में भरते हैं, इसलिए हमने एफ ब्लॉक के तत्व बोलते हैं, ठीक है। ये सभी तत्व भी धातुएँ हैं और प्रत्येक श्रेणी में तत्वों के गुण लगभग लगभग समान होते हैं, ठीक है। प्रारंभिक एक्टिनॉइड श्रेणी के तत्वों की अनेक संभावित ऑक्सीकरण अवस्थाओं के फलस्वरूप इन तत्वों का रसायन इनके संगत लेंथेनॉइड श्रेणी के तत्वों की तुलना में अत्यधिक जटिल होता है। जो एक्टिनॉइड श्रेणी होती है, एक्टिनॉइड्स होते हैं, ये ज्यादा ऑक्सीकरण अवस्थाएँ दर्शाते हैं, ठीक है। इसी वजह से ये जो लेंथेनॉइड श्रेणी से इनका जो, जो रसायन है, रिएक्टिविटी है, वह अत्यधिक जटिल होती है। एक्टिनॉइड श्रेणी के तत्व रेडियो एक्टिव या फिर रेडियोधर्मी भी होते हैं। बहुत से एक्टिनॉइड तत्वों को नाभिकीय अभिक्रिया द्वारा या उससे भी कम भाग में प्राप्त किया गया है, ठीक है। मतलब बहुत ही कम मिलते हैं क्योंकि ज्यादातर रेडियोधर्मी होते हैं, ठीक है। इन तत्वों के रसायन का अध्ययन पूर्ण रूप से नहीं हो पाया है क्योंकि रेडियोधर्म होते हैं तो ज्यादा मतलब सिर्फ नैनोग्राम्स में या उससे भी कम में होते हैं, मिलते हैं, ठीक है। यूरेनियम के बाद वाले तत्व परा यूरेनियम तत्व कहलाते हैं, ठीक है। जो यूरेनियम के बाद के वाले तत्व हैं वह ज्यादातर रेडियोधर्मी, यूरेनियम भी रेडियोधर्मी है और इन्हें हम परा यूरेनियम तत्व कहते हैं, ठीक है। चलिए हम उदाहरण नंबर 3.3 देखते हैं कि परमाणु क्रमांक 117 एवं 120 वाले तत्वों की खोज अब तक नहीं हो पाई है, है ना। 117 और 120 वाले जो तत्व हैं उनकी खोज नहीं हुई है, लेकिन इन तत्वों का स्थान आवर्त सारणी में किस वर्ग में होना चाहिए तथा प्रत्येक का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा यह हमें पता करना है, ठीक है। तो देखो परमाणु क्रमांक 117 है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, R N five F fourteen six D ten seven S two seven P five, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा। ये सातवें आवर्त में है, अगर ये सातवें आवर्त में है तो ये मतलब सेवन पी फाइव है तो इसका जो आवर्त हुआ वह क्या हुआ, सातवां हुआ, और ये क्या है, पी फाइव है, तो मतलब पी ब्लॉक में पांचवा वर्ग है ना, एक दो तीन चार पांच। तो ये इसका स्थान कहाँ होना चाहिए, इसका स्थान वर्ग सत्रह में एटी के नीचे होगा तथा इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, R N five F fourteen six D ten seven S two seven P five, है ना। ऐसे ही परमाणु क्रमांक 120 वाले तत्व का स्थान कहाँ होगा, वर्ग दो, जो क्षारीय मृदा धातुओं का वर्ग होता है, वर्ग दो में आर ए के नीचे होगा, क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना है, U U O eight S two होगा। यू यू ओ क्या है, यू यू ओ उस तत्व का वह तत्व है जिसका परमाणु क्रमांक 118 है, और ये हम 120 का बता रहे हैं, तो क्या होगा 118, और एस जो कक्षक है इसमें दो इलेक्ट्रॉन है तो 118 और 120, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, U U O eight S two, ठीक है। ये एट एस टू है तो इसका जो आवर्त होगा वह क्या होगा, आठवां होगा, और वर्ग कौन सा होगा, दूसरा होगा, ठीक है। तो ये कहाँ होगा, आर ए के नीचे होगा तथा इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये होगा, ठीक है, वर्ग दो में आर ए के नीचे होगा, ठीक है। तो आपको इतना समझ आ गया होगा। आज हमने एस पी डी और एफ ब्लॉक के तत्वों पर चर्चा की। बाकी अगले भाग में हम धातु, अधातु और उपधातु के बारे में पढ़ेंगे, फिर तत्वों के गुणधर्म में आवर्तिता, इस पर चर्चा करेंगे, और अंत में भौतिक गुणधर्मों की प्रवृत्ति जिसे और परमाणु त्रिज्या पर हम चर्चा करेंगे, ठीक है? तो मिलते हैं अगले भाग में, धन्यवाद, थैंक यू.